इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि कैसे आप अपने गूगल फ़ोटोज़ की सारी फ़ोटोज़, वीडियो एक साथ कैसे डाउनलोड कर सकते हैं और देखेंगे कि आप अपने पूरे गूगल फ़ोटोज़ का डेटा एक ही साथ कैसे आप डाउनलोड करें, जो कि मैं आपको दो स्टेप में बताऊंगा कि एक स्टेप में बताऊंगा कि आप कैसे आप अपने मोबाइल में डाउनलोड कर सकते हैं और दूसरा स्टेप है आप कैसे अपने कंप्यूटर, लैपटॉप या पीसी पे कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं पहले मोबाइल पे हम कैसे कर सकते हैं। तो इसके लिए हमें सबसे पहले जाना होगा ब्राउज़र में। आपके मोबाइल में जो भी ब्राउज़र इंस्टॉल्ड हो उसमें जाना है। तो मेरे मोबाइल में गूगल क्रोम इंस्टॉल्ड है, इस पर जाना है। मैं इसको इनकॉग्निटो मोड में ओपन कर ले रहा हूँ। यहाँ पर आपको टाइप करना है Google account sign in, Google account sign in. यहाँ पर जाने के बाद आपको जो पहली लिंक दिख रही है साइन इन गूगल अकाउंट, इस पर क्लिक करना है। और यहाँ पर पहले अपना ईमेल आईडी जिसमें आपका गूगल अकाउंट के फ़ोटोज़ हों उस पर लॉगिन करना है। तो मैं डाल देता हूँ गूगल, और यहाँ पर पासवर्ड डाल देते हैं जल्दी जल्दी। मेरे अकाउंट में सेकंड स्टेप वेरिफिकेशन लगा हुआ है तो इसके लिए कंफर्म मांग रहा है, यस कर देते हैं और ये कंफर्म कर लेगा। इस तरीके से आपका गूगल अकाउंट ओपन हो जाएगा। तो हमें यहाँ पे जाना है डेटा एंड पर्सनलाइजेशन में। डेटा एंड पर्सनलाइजेशन में जाने के बाद इसको नीचे स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पर मिलेगा आपको डाउनलोड, डिलीट और make a plan for your data. तो हमें इसमें जाना है डाउनलोड योर डेटा में। इसमें होता क्या है कि आपके जितने भी गूगल के अकाउंट होंगे, जीमेल हुआ, ड्राइव हुआ, गूगल फोटोज़ हुआ, उसका सभी डाउनलोड करने का ऑप्शन दे ऑप्शन देता है। तो हमें अभी इसको डिलीट सिलेक्ट ऑल कर देंगे क्योंकि हमें सभी का नहीं लेना है। तो हमें नीचे जाना है, यहाँ पे गूगल फ़ोटोज़ को फाइंड करना है। गूगल फ़ोटोज़ यहाँ इस पर क्लिक कर देना है, गूगल फ़ोटोज़ ये रहा। यहाँ पे देख सकते हैं आप मल्टीपल फॉर्मेट लिखा हुआ है, आप किस किस फॉर्मेट में आपके जो फ़ोटोज़ हैं, वीडियो है, डाउनलोड होंगे। जैसे कि फ़ोटोज़ लिखा हुआ है original format P N G and J P G. और ओरिजिनल फॉर्मेट अगर आपने जब अप, अपने गूगल फ़ोटोज़ में फ़ोटोज़ अपलोड किए होंगे, वहाँ पे एक ऑप्शन आता है क्वालिटी चूज़ करने का। तो आपने अगर ओरिजिनल क्वालिटी लिखी हुई तो आप तो जो आपके जो फ़ोटोज़ हैं ओरिजिनल ओरिजिनल फॉर्मेट में डाउनलोड होंगे। अगर आपने जो जिस तरीके से कौन क्वालिटी सिलेक्ट की होगी उस हिसाब से आपके जो फ़ोटोज़ हैं और वीडियोज़ हैं डाउनलोड हो जाएंगे।
और यहाँ पे दूसरा ऑप्शन है ऑल फोटोज़ एल्बम, यहाँ पे आपके सभी जितनी भी एल्बम होंगी वो यहाँ पे देख सकते हो, आपको कौन सी एल्बम लेनी है नहीं लेनी है। इस तरीके से सिलेक्ट करके आपको नीचे स्क्रॉल करना है और नेक्स्ट स्टेप पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट स्टेप में क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको बता रहा है डिलीवरी मेथड, आप किस तरीके से आप इसको डाउनलोड करना चाहते हो। पहला ऑप्शन है send download link by email, email के थ्रू, ईमेल पे आपके डाउनलोड लिंक आएगी उसके थ्रू करना चाहते हो। Add to drive, add to Dropbox, add to OneDrive और ऐड टू बॉक्स। इसमें आपको अपने स्पेस के अकॉर्डिंग आप चूज़ कर लीजिए। मैं ईमेल के थ्रू करना चाहता हूँ तो ईमेल के थ्रू। अब ये फ्रिक्वेंसी पूछ रहा है, एक्सपोर्ट वंस, एक ही बार में करना चाहते हो या हर दो महीने में करना चाहते हो, तो हम एक्सपोर्ट वंस कर सकते हैं कि हमें एक ही बार में डाउनलोड करना है। ये टाइप पूछ रहा है फाइल किस टाइप की चाहिए, फाइल जिप फाइल सबसे बेस्ट है। और ये दिखा रहा है साइज, आप कोई सा भी साइज सिलेक्ट कर सकते हैं, ये आपके डेटा के अकॉर्डिंग है। अगर आप एक साथ बड़ी फाइल डाउनलोड कर सकते हो तो बड़ा साइज को सिलेक्ट कर सकते हो। वैसे रिकमेंडेड है कि दो जी बी का डेटा होगा, तो जितने भी आपका इस अगर दो जी बी से ज़्यादा फ़ोटोज़ हैं तो आपको वो टुकड़ों में कर देगा दो दो जी बी के, जिससे कि आपको अगर आपका दस जी बी का हुआ तो पाँच भागों में कर देगा दो दो जी बी के। इस तरीके से आप अपने फाइल साइज को सिलेक्ट कर सकते हो। तो इसके लिए हम बना देंगे क्रिएट एक्सपोर्ट। अब करना है क्रिएट एक्सपोर्ट पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे बता रहा है your file are currently being prepared, this process can take a long time. तो ये आपकी जो फाइल को है गूगल फोटोज़ प्रोसेस कर, और अब जित, जितना भी ये टाइम लेगा आपको ईमेल कर देगा जब ये रेडी हो जाएगा। इस तरीके से आप अपने मोबाइल में अपने गूगल फोटोज़ का पूरा डेटा एक साथ बैकअप ले सकते हो। अब मैं बताऊंगा कि कैसे आप अपने डेस्कटॉप पे या लैपटॉप पे गूगल फोटोज़ के सभी फ़ोटोज़ बैकअप लेते हैं। सेम प्रोसेस है, लेकिन चलते हैं अपने pc पे। हमें जाना है अपने ब्राउज़र में, इसको इनकॉग्निटो मोड में ऑन करने दें। यहाँ पे जाना है हमें same Google photos, Google account sign in, पहली लिंक है साइन इन गूगल अकाउंट, इस पर क्लिक करना है। हम जल्दी से कर लेते हैं, पासवर्ड डाल देते हैं, अपने अकाउंट को वेरीफाई कर देते हैं।
हमें यहाँ पे जाना है डेटा एंड पर्सनलाइजेशन में, पर्सनलाइजेशन में यहाँ पे स्क्रॉल करना है। यहाँ पे आपको दिखेगा डाउनलोड डिलीट मेक का प्लान फॉर योर डेटा। यहाँ पे जाना है डाउनलोड योर डेटा में। तो हमने पहले लगा चुके हैं इसको एक्सपोर्ट में, तो वो वही मैसेज दिखा रहा है कि आपने एक्सपोर्ट में जो प्रोसेसिंग है वो चल रही है। लेकिन आप बता दूं, यहाँ पे आपको जब आप पहली बार करोगे तो ये ऑप-, ये ऑप्शन नहीं दिखेगा, आपको दिखेगा ये। तो यहाँ पे हमको डी सिलेक्ट ऑल कर देना है और हमें जाना है गूगल फ़ोटोज़ में। गूगल फ़ोटोज़ यहाँ पे दिख रहा होगा, इसको ओके कर देना है, नीचे जाना है, नेक्स्ट स्टेप। यहाँ पे वही बताएगा कि आपको जो डाउनलोड लिंक है किस, किसके थ्रू चाहिए। आपको अगर गूगल ड्राइव में डालने हैं सभी फ़ोटोज़, गूगल ड्रॉप बॉक्स में डालने हैं, वन ड्राइव में डालने हैं, बॉक्स में डालने हैं, तो आप वो सिलेक्ट लें। मेरे को ईमेल में चाहिए तो ईमेल सबसे बेस्ट है, क्योंकि ईमेल के थ्रू हम लिंक एकदम डायरेक्ट कर लेंगे उसमें। और ये ड्राइव हुआ और ड्रॉप बॉक्स हुआ, इनमें कैपेसिटी के ऊपर है, आपके पास किस कैपेसिटी, इनका सब्सक्रिप्शन किस कैपेसिटी का है, उस हिसाब से आप चूज़ कर सकते हो। तो फ्रिक्वेंसी पूछ रहा है कि एक ही बार में डाउनलोड करना चाहते हो या टुकड़ों में डाउनलोड करना चाहते हो। यहाँ पे दिखा रहा है एक्सपोर्ट एवरी टू मंथ, हर दो महीने में आपके पास एक मेल आ जाएगा जिसको आप डाउनलोड कर सकते हैं। फाइल टैब पूछ रहा है, जिप फाइल सही है। और फाइल साइज़ पूछ रहा है, एक भी बार में आप कितना जीबी का डेटा डाउनलोड करना चाहते हो, तो दो जी बी सही रहेगा। अगर आप चाहते हैं तो एक जी बी, एक जी बी सही रहेगा। अपने डेटा के अनुसार आपके, अगर आप पे इंटरनेट कनेक्शन ज़्यादा डेटा का है तो आप ज़्यादा ज़्यादा डेटा को सिलेक्ट करके कर सकते हैं। फिर कर देंगे क्रिएट एक्सपोर्ट पे। एक्सपोर्ट पे क्रिएट करने के बाद ये आपको बताएगा कि प्रोसेसिंग में है। अब जब भी ये प्रोसेसिंग कंप्लीट हो जाएगी आपके पास एक ईमेल आ जाएगा और डाउनलोड लिंक आ जाएगा, जिससे आप अपने सभी फ़ोटोज़ को डाउनलोड कर लेंगे। तो इस तरीके का ईमेल आपको रिसीव होगा गूगल टेकआउट की तरफ से। इसको ओपन कर लेते हैं। Your Google data is ready to download. तो यहाँ पर जितने भी आपके फ़ोटोज़ के भाग बने होंगे, आपने जितने भी सभी सिलेक्ट करेंगे, जैसे कि मैंने दो जी बी का सिलेक्ट किया था तो दो दो जी बी के ये सभी डेटा बने हुए हैं।
तो आप उनको डाउनलोड कर सकते हो। तो इस प्रकार आप अपने गूगल फ़ोटोज़ की सारी फ़ोटोज़ और वीडियो एक ही क्लिक में डाउनलोड कर सकोगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और आपको कोई परेशानी आ रही हो अपने फ़ोटोज़ को डाउनलोड करने में तो कमेंट करके बताएँ, मैं आपकी मदद करने के लिए तैयार बैठा हुआ हूँ। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, इसी तरीके की वीडियो मैं रोज़ाना लाता रहूँगा। तो तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।